गमलों में तो लगभग सभी मिर्च उगाते हैं अपने घर के लिए। तो इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि आप अपने मिर्च के पौधे पर बहुत ज़्यादा मिर्च कैसे ले सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपने भी अपने टेरेस गार्डन में मिर्च के पौधे गमलों में लगाए हुए हैं और आप चाहते हैं कि हमारे मिर्च के पौधे इसी तरह मिर्चों से भरे रहें और फूलों से, तो मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ क्लियर कर देने वाला हूँ, क्योंकि दोस्तों मैं आपको कुछ ऐसी केयर टिप्स बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने पौधे पर बहुत ज़्यादा मिर्च प्राप्त कर सकते हैं। अब मान लीजिए जिन पौधों पर फूल आ जाता है पर फल नहीं बनता, तो दोस्तों हमें ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि हमारे जो पौधे हैं वो फूलों को ना गिराएं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में कुछ फर्टिलाइज़र बताऊंगा, उसकी वजह से आपका पौधा एक भी फूल को नहीं गिराएगा। तीन दिन में ही आपको बहुत अच्छा अपडेट मिल जाएगा। आपके पौधे पर जितने भी फूल हैं वो पूरी तरह से फलों में बदल जाएंगे, यानी कि मिर्च में बदल जाएंगे। तो अब चलिए दोस्तों, इसके लिए मैं फर्टिलाइज़र आप लोगों को बता देता हूँ। हमने फर्टिलाइज़र बनाने के लिए दोस्तों यहाँ पे दो लीटर पानी लिया हुआ है। इस फर्टिलाइज़र से हमारा जो पौधा है वो अपने फूलों को गिराने से बंद कर देगा। जितने भी फूल आएंगे पौधे पर वो फलों में बदल जाएंगे, यानी कि वो तीन दिन में ही उनमें मिर्च बनना शुरू हो जाएगा। तो आप जो मेरे हाथ में दोस्तों देख रहे हैं, ये हमने प्लेट में क्रॉप स्टार लिया हुआ है। इसमें कई ऐसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, इसकी मदद से हमारे पौधे की जो जड़ें वो बहुत मजबूत हो जाती हैं, पौधा बिल्कुल हेल्दी रहता है और इससे जो फूल आते हैं वो गिरते नहीं हैं, वो पूरी तरह से मिर्च में बदल जाएंगे। और इस फर्टिलाइज़र को आप अपने पौधों में दस दिन में एक बार यूज कर सकते हैं। तो ये हमने दो चम्मच लिया हुआ था क्रॉप स्टार। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों, ये सीवीड है, इसके साथ ये बहुत अच्छा काम करती है। तो सीवीड हमने आधा चम्मच लिया हुआ है। अब इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे तरीके से घोलेंगे। लगभग इसे हम आधे घंटे तक ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि ये फर्टिलाइज़र बनके पूरी तरह से तैयार हो जाएगा और इसे हम अपने मिर्च के पौधे पर यूज कर लेंगे। तो इसे थोड़ी देर हम ऐसे ही रख देते हैं और उसके बाद में दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो आप देख रहे हैं ये है दोस्तों गोबर की खाद, यानी कि फुली डीकम्पोस्ट है। आप इसकी जगह वर्मी कंपोस्ट या किसी भी कंपोस्ट को आप यूज कर सकते हैं। आधे घंटे बाद ये देखिए जो हमने fertilizer बनाया था वो पूरी तरीके से बनकर अब तैयार हो चुका है इस तरह से। अब इसको हम अपने मिर्च के पौधे में यूज कर लेंगे और ये हमारे पौधे पर बहुत तेज़ी से काम करेगा। और इस fertilizer को दोस्तों मैं आपको बता दूं, बाकी पौधों में जो सब्जियों के पौधे हैं उनमें भी आप यूज कर सकते हैं। fertilizer डालने से पहले एक बार हम अपने इस मिर्च के पौधे की गुड़ाई ज़रूर करेंगे। हमने इस मिर्च के पौधे की गुड़ाई करके पौधा तैयार कर दिया है। अब चलिए इसमें वो fertilizer हम यूज कर लेते हैं। सबसे पहले जो कि फुली डीकम्पोस्ट गोबर की खाद है उसे हम इसमें चारों तरफ मिक्स कर देंगे। उसके बाद में जो fertilizer हमने बनाया है उसे यूज कर लेंगे। तो ये सबसे नॉर्मल तरीका है मिर्च के पौधे पर ज़्यादा मिर्च लेने का, और इस fertilizer का बहुत ही अच्छा हमें अपडेट भी मिलता है। तो ये सबसे नॉर्मल तरीका है। तो ये देखिए हमने यहाँ पर खाद डाल के पौधे में तैयार कर दिया है। अब जो fertilizer हमने बनाया है उसे हम अपने पौधे में यूज कर लेंगे। मैंने और भी मिर्च की वीडियो डाली हुई है, उनकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। यदि आपने दोस्तों नहीं देखी है और आप उसे देखना चाहते हैं तो आप उसे देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आपको अवश्य पसंद आई हो। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो अगली वीडियो में दोस्तों फिर मुलाकात होगी किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.